भगवा गमछा पहन के भगवा टीका लगाकर ये अपने आप को धर्म योद्धा कहते हैं, लेकिन वास्तविकता ये है कि आज हमारी जो मस्जिद मंदिरें हैं वो वीरान हैं। ये हिंदू राष्ट्र की बात करेंगे, लेकिन अगर आप ठीक बगल के मंदिर में जाके देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा। ये वो मशीन है जो हमारी सनातन धर्म के लोगों की विफलता का, असफलता का जीता जागता उदाहरण है।
বিনয় দুবের এই গুরুত্বপূর্ণ ভিডিওটি সকলকে দেখার কিন্তু অনুরোধ করছি। আমরা দেখেছি যাদের মধ্যে ধর্মীয় কোনো জ্ঞান নেই, যারা ধর্ম মানে না, যারা নামাজ রোজা করে না, যারা মন্দিরে যায় না, যারা পুজো করে না, যারা ধার্মিক নয়, তারা এখন ধর্মের ঠিকাদার হয়ে গেছে। যাদের কথায় মানুষ নাচানাচি শুরু করে দিয়েছে হিন্দু রাষ্ট্র হবে, তারা কতটা ধার্মিক এটা কিন্তু দেখার ব্যাপার আছে। এই সমস্ত বিষয় নিয়ে বিনয় দুবে।
हम अपनी ज़िंदगी में इतने व्यस्त हो गए हैं कि जिस भगवान ने हमें जन्म दिया, समृद्धि दी, अच्छा स्वास्थ्य दिया, अच्छा परिवार दिया, उसकी आरती के समय ये जानते हुए कि आरती का समय हो गया है, आवाज़ भी आ रही है आरती का, लेकिन हम जाते नहीं हैं। वही कारण है कि ये मशीनों ने आज हमारी जगह, इंसानों की जगह मंदिरों में ले ली है। मंदिर में पुजारी को इस मशीनों की ज़रूरत पड़ती है ढोल बजाने के लिए, घंटियाँ बजाने के लिए, शंख बजाने के लिए, ताकि आरती पूरी हो सके। ये हम उस हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं जहां हर सोया हुआ हिंदू जागता है और हिंदू राष्ट्र की मांग करता है। लेकिन इस पूरे भारत के अंदर लाखों ऐसी मंदिरें हैं जहां पे आरती के समय चार सनातनी खड़े होना दुर्लभ ही दिखते हैं। मशीनों के बिना आवाज़ के आरतियां संपन्न नहीं हो पाती। हम उस देश के अंदर इस बात पे लड़ रहे हैं कि हमारा सनातन पुराना है कि तुम्हारा इस्लाम पुराना है। मंदिरें भगवान जो है अंदर बैठ के अपने भक्तों के दर्शन के लिए तरस रहे हैं। मशीनें ढोल बजा रही हैं तो आरतियां पूरी हो रही हैं। ऐसी खूबसूरत भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करना चाहिए। मेरे तमाम सनातनी भाइयों से मैं पूछना चाहता हूँ कि भाई पहले अपने मंदिरों को तो आबाद कर लो, अपने मंदिरों में कम से कम आरती के समय तो पहुँचा करो। भगवान को ये महसूस ना होने दो कि साला हमने जिस इंसान को बनाया आज वही हमें बगल कर दिया। आज मशीनों के सहारे प्रार्थना और आरतियाँ हो रही हैं। ये हम सनातनियों के लिए शर्म का विषय है। हमारे मंदिर खाली हैं, हमारे भगवान इंतज़ार में हैं कि कब वो आएंगे। वो एक ही दिन आते हैं जिस दिन उनका दिन होगा। अभी देखिए कल महाशिवरात्रि है, सारे लोग टूट पड़ेंगे शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए, गंगा जल चढ़ाएंगे, दूध चढ़ाएंगे, फूल पत्ती माला चढ़ा के एकदम पाड़ देंगे। और ठीक 19 फरवरी को आप देखोगे तो एक आदमी आपको उस मंदिर में, उसी मंदिर में नहीं दिखेगा। फिर अगले साल जब शिवरात्रि आएगी तब दिखेंगे। यही हालात हमारे श्री राम नवमी पर होता है। शोभा यात्रा पूरे देश में निकाली जाएगी। ठीक उसके अगले दिन देखिए प्रभु श्री राम के मंदिर में वीराना सन्नाटा। फिर वही पंडित जी अपना मशीन लगा के आरती गुनगुना रहे हैं।
हमारे महाराष्ट्र में देखिए दस दिन की गणपति होती है, दस दिन भरपूर गणपति बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या। ग्यारहवें दिन वही गणेश मंदिर में पांच लोग जो रेगुलर साफ़ सफाई करते हैं, जो पुजारी जी हैं, वही पूजा पाठ करेंगे। मुंबई की हालत बता रहा हूँ, जहाँ पे सबसे ज़्यादा आबादी एक छोटे से इलाके में रहती है, वहाँ के मंदिरों की हालात हैं कि लोग मंदिर के अंदर पूजा करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए, आरती करने के लिए जाने का समय नहीं है। सोचिए, हम हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं और लड़ रहे हैं उनके नाम पर। प्रभु श्री राम के नाम पर लोगों को पेड़ों से बांध दिया जाता है, मार मार कर उनकी हत्याएं कर दी जाती हैं। अपना पराक्रम दिखाने के लिए एक मुस्लिम सत्तर साल के बुजुर्ग को बिठाकर पाँच पाँच पच्चीस साल के नौजवान उसकी दाढ़ी काट करके अपने आप को वीरता का पद्म पुरस्कार दे देते हैं। ये वो भारत है जहाँ पर उनके गांव की मंदिरों में लोग जल चढ़ाने नहीं जाते, अगरबत्ती लगाने नहीं जाते, पूजा का फूल रखने नहीं जाते। और हम बात कर रहे हैं हिंदू राष्ट्र की। ये वो आईना है जो आपको दिखने में थोड़ा सा बुरा लग सकता है, लेकिन वास्तविकता यही है। मेरे उन तमाम सनातनी भाइयों से पूछना चाहता हूँ, या अगर आप देखना चाहेंगे तो इनकी फेसबुक प्रोफाइल उठा के देख लीजिए। केवल नारेबाजी, भारतीय जनता पार्टी के तलवे चाटना, अड़वे सहलाना, मुसलमानों को गाली देना, यही सनातन धर्म इनको सिखाया गया है, यही ये कर रहे हैं। जबकि असली सनातन धर्म हमारे मंदिरों में भगवान की मूर्ति के अंदर अपने भक्तों के दर्शन के लिए तड़प रहा है। वो सनातन जो मंदिरों के अंदर होना चाहिए वो सड़कों के ऊपर नंगा नाच कर रहा है। जितना तेज़ हम नारा लगा लेंगे, जितना ज़्यादा डीजे बजा लेंगे, मस्जिदों के सामने जितनी मुसलमानों को गालियाँ दे देंगे, भगवा पहन के कितनी हम कत्ल करने की, मुसलमानियों की बेटियाँ बलात्कार करने की बात करेंगे, उतना बड़ा हमारा सनातन खुश होगा। जिस प्रभु श्री राम ने पराई स्त्री को देखने के लिए, जिस माता सीता ने पराये पुरुष की छाया अपने ऊपर नहीं पड़ने दी, उसके लिए चौदह साल वनवास करके संघर्ष किया, युद्ध किया, वो मर्यादा पुरुषोत्तम के लौंडे, उन मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के अनुयायी सड़क पर खुलेआम मुसलमान बहनों को बलात्कार करने की धमकियां देते हैं। सोचिए प्रभु श्री राम कितने खुश होंगे। धन्य है तुम्हारा ऐसा सनातन। माफ़ करिए, मैं इस तरह के सनातन का हिस्सा नहीं हूँ, न मैं बनना चाहता हूँ, न मैं अपने पुश्तों को ये कहने की या उसे मानने की इजाज़त दूंगा। जब तक मैं जीवित हूँ, मैं महादेव के सनातन में विश्वास रखता हूँ, सीता राम के सनातन में विश्वास रखता हूँ, विष्णु भगवान के सनातन में विश्वास रखता हूँ, ब्रह्मदेव के सनातन में विश्वास रखता हूँ। मुझे ये सड़क पर भोंगा लगाकर, चिल्लाकर, अपने आप को नंगा नाच कराकर सनातनी का साबित करने का मुझे माफ़ करिए, ये मुझसे नहीं होगा। मेरा सनातन कहता है कि अपने धर्म पे अभिमान करिए और दूसरे धर्म का सम्मान करिए, ये है मेरा सनातन। और आप अपनी सनातन अपने पास रखिए, मैं अपना अपने पास रख लेता हूँ।
उस कायनात को चलाने वाले की रक्षा अब हम करने लग गए, तो इससे बड़ा अफीम चाट कर अपने आप को गौरवान्वित महसूस कराने का नशा शायद इस पूरे ब्रह्मांड में न मिले, जिसके एक इशारे पर पूरे धरती पर भूकंप आ जाते हैं और हम उसे संभाल नहीं पाते। हम सुपर पावर हैं, हम मंगल ग्रह पे घर बनाने की सोच रहे हैं, सूर्य के ऊपर की क्या चीज़ें हैं देख पा रहे हैं, लेकिन अपने घर के अंदर आए हुए भूकंप से बचने के लिए हमें मेज़ के नीचे छिपना है कि दरवाजे का आड़ लेना है, हमें नहीं पता है। हालात देख लीजिए तुर्की और सीरिया के, आज वहाँ लाखों लोग रोज़ मलबे से निकाले जा रहे हैं। नब्बे प्रतिशत, पंचानवे प्रतिशत मरे हुए लोग हैं। ये ऊपर का, ऊपर वाले का दिया हुआ श्राप है, जिसकी वजह से भूकंप और ये चीज़ें आपदाएं आती हैं, लोग मर रहे हैं। ये सोचना पड़ेगा हम लोगों की क्या गलती हुई हमसे। हम इतने बड़े ताकतवर को हम रक्षा करने की बातें करते हैं, यही हमारा घमंड हमें डुबा रहा है, इंसानियत को मार रहा है। तुर्की में जिस तरह से भूकंप आया उसके लिए मैंने एक हेल्प कैंपेन चलाया हुआ है। आप तमाम लोगों ने मदद किया, उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ। अभी तक करीबन छः लाख बयालीस हज़ार रुपये जमा हुए हैं। इसके अलावा पाँच लाख रुपए मैंने तुर्की के दूतावास में जमा कराए हैं। अभी भी बहुत सारे लोग वहाँ पर मिल रहे हैं। आप इस तरह की वीडियो देखिए, सोशल मीडिया पर हज़ारों संख्या में मिल रही हैं। छोटे छोटे बच्चे जो अनाथ हो गए, जिनके घर, जिनके साए छूट गए, अपने से लोग उनसे छूट गए, ऐसे लोग आज मदद के लिए इंतज़ार में हैं। इंसानियत के लिए, हम सब के लिए, मानवता के लिए इस समय सबसे मुसीबत का पल है। हम तमाम लोगों को आगे आकर इन छोटे छोटे बच्चे, इन जैसे हज़ारों बच्चे, लाखों बच्चों के लिए एक साया बनकर, एक मदद बनकर खड़ा होना ज़रूरी है। मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो आर्थिक मदद हमारे लोगों से, हमारे देश में जनता से जमा हो रहा है, वो तुर्की के दूतावास तक पहुँचे और बाद में यही पैसा उन बेचारे लोगों के निवाला बनकर उनके पेट में जाकर उनको राहत दे। मेरी सिर्फ इतना छोटा सा प्रयास है। पूरा विश्व तुर्की की मदद के लिए लगा हुआ है, लेकिन मेरा भी एक मानवता के नाते, इंसानियत के नाते एक सोच है कि हम दिन भर अपना जो सौ रुपया, हज़ार रुपया, पाँच सौ रुपया दिन भर फिजूल खर्चे में खर्चा कर देते हैं। चार कोल्ड ड्रिंक पी लेंगे, दो चार गुटखा खा लेंगे, बेवजह का नाश्ता कर लेंगे, बिना मन का कोई गिफ्ट खरीद के किसी को दे देंगे। अगर वो पैसा बचा कर हम तुर्की में इन ज़रूरतमंद लोगों को भेजें तो शायद इनकी ज़िंदगी संवर सकती है। बस ये इंसानियत वाली सोच लेकर ये कैंपेन मैंने शुरू किया था और आप लोगों ने उसमें जमकर बहुत बेहतरीन तरीके से मदद किया, उसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। लेकिन अभी भी ये मदद बहुत तिनके के बराबर है। अगर अभी भी आप लोग चाहते हैं कि ये आर्थिक मदद पहुँचे उन लोगों तक, तो अपने पूरे दिनचर्या में से एक छोटी सी राशि ज़रूर आप इस कार्य के लिए अनुदान करें, डोनेट करें। आप ये चीज़ मेरे सोशल मीडिया के माध्यम से भी कर सकते हैं। आप चाहें तो गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या यूपीआई नंबर nine zero zero four nine two nine three one three इस नंबर पे भेज सकते हैं, या आपके स्कैन कोड देख रहे हैं, इसको स्कैन करके भी भेज सकते हैं। हो सकता है जब आप ये भेज रहे हो तो आपको सिक्योरिटी कारण से पेमेंट फेल दिखाए, तो आप वापस से कोशिश कर सकते हैं या दूसरे स्कैन कोड को ट्राई कर सकते हैं। आपका भेजा हुआ एक छोटा सा अनुदान किसी के पेट की भूख मिटा सकता है, किसी नंगे शरीर को कपड़ा दे सकता है, किसी सर को छाया दे सकता है। यही सोच के मैं इस मुहिम में आगे बढ़ रहा हूँ। अगर आप भी मुहिम में जुड़ना चाहें तो इस माध्यमों से आप अनुदान भेज सकते हैं। अगली वीडियो में भारत जो तुर्की दूतावास है उसकी वीडियोज़ मैं आपके सामने रखूँगा, वो पेमेंट करने की पूरी रिसिप्ट्स आपके सामने रखूँगा और कोशिश करूँगा कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा तुर्की और सीरिया में मदद पहुँचाई जा सके, क्योंकि यही वक्त है जब इंसानियत करा रही है और हम सबका काम है कि उस चोट पर मरहम ज़रूर लगाएं। अगली वीडियो बहुत जल्द। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताएं, शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं। तब तक जय हिंद, जय महाराष्ट्र।